Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था किन कारणों की वजह से हम अपने घर में मछलियाँ पालना तो चाहते हैं मगर पाल नहीं पाते हैं। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में हम उन प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन पर बात करेंगे कि इनके solutions क्या-क्या हैं। दोस्तों, मैंने पहला रीज़न बताया था कि मछलियों के पानी से स्मेल आती है बहुत, लोगों ने ऐसा कहीं से सुन रखा होता है। तो दोस्तों, अगर आपने अपने टैंक में अच्छी क्वालिटी का फ़िल्टर लगा रखा है और आप अपने टैंक की proper time to time cleaning करते हैं तो डेफिनेटली दोस्तों आपके एक्वेरियम के पानी से कभी भी स्मेल नहीं आएगी। दोस्तों, दूसरा रीज़न मैंने बताया था कि मछलियों की केयर करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। तो दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है कि मछलियों की केयर करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है, बहुत ईजी टास्क है। आपको बस हाँ कुछ चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना है। आपको ध्यान क्या-क्या रखना है ये मैं बताता हूँ। आपको एक तो ये ध्यान रखना है कि आपको अपने एक्वेरियम की time to time proper cleaning करनी है। क्लीनिंग में आपको करना क्या है, आपको हफ्ते में एक बार अपने एक्वेरियम का ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट पानी चेंज करना है। और आपने अगर अपने एक्वेरियम में सैंड्स या फिर ग्रेवल्स डाल रखे हैं या फिर कुछ और सजावट का सामान रखा है तो आपको अपने टैंक्स की फोर्टी फाइव टू सिक्सटी डेज़ में एक बार सफाई करनी है। दोस्तों, और आपको दूसरी चीज़ ये ध्यान रखना है कि आपको अपने फ़िश को दो से तीन बार फीड करना है और आपको फीड इतना ही करना है कि जितना वो दो से पाँच मिनट में खा लें। तो दूसरा ख्याल ये रखना है आपको। तीसरा ध्यान ये रखना है आपको कि भाई आपको अपने वाटर का pH level time to time पे चेक करना है। दोस्तों, आपको चौथा ध्यान ये रखना है कि आपको टाइम टू टाइम पे टेम्परेचर भी अपने एक्वेरियम का चेक करना है, क्योंकि हर मछलियाँ अलग-अलग टेम्परेचर पे सर्वाइव करती हैं। तो बेसिकली आप जब भी मछली ख़रीदने जाएं तो आप अपने उस शॉपकीपर से ये पूछ लें कि भाई ये ठंडे पानी की मछली है या फिर ये नॉर्मल पानी में भी सर्वाइव कर सकती है। तो बेसिकली उसी टेम्परेचर को अपने एक्वेरियम में मेंटेन करना है। अगर वो ठंडे पानी की मछली है तो उसका लिए क्या टेम्परेचर रखना चाहिए हमें। तो बेसिकली आप ये शॉपकीपर आपको बता देंगे कि हर मछली का कितना टेम्परेचर है, तो आप उससे पूछ लें। उसी के अकॉर्डिंग आप क्या करें, आप टाइम टू टाइम पे उसका टेम्परेचर अपने एक्वेरियम का चेक करें और उसी के बिहाफ पे अपने एक्वेरियम के वाटर को, वाटर के टेम्परेचर को मेंटेन रखें। दोस्तों, मैंने तीसरा रीज़न बताया था कि भाई अगर हम मछलियाँ पाल लेंगे तो पूरी तरीके से बन जाएं, या फिर दूसरे शब्दों में कहूँ तो अगर पूरी कंप्लीट फैमिली को किसी वेकेशन प्लान पे जाना है या फिर किसी फंक्शन को अटेंड करना है तो उस केस में कंप्लीट फैमिली अगर बाहर जा रही है तो उस, उस, उस टाइम ड्यूरेशन में हमारी मछलियों को खाना कौन देगा। यही सबसे मैंने बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर बताया था जिसकी वजह से लोग अपने घर में मछलियाँ नहीं पाल पाते हैं। तो दोस्तों, इसका भी solutions कई अवेलेबल हैं।
दोस्तों, पहला सॉल्यूशन ये है कि आप किसी अपने पड़ोसी को या फिर किसी फ्रेंड्स को आप ये ज़िम्मेदारी दे जाओ कि आपकी अनुपस्थिति में वो आपकी फ़िश को फीड करें। दोस्तों हाँ, जब आप कभी अपने फ्रेंड या फिर पड़ोसी को ये ज़िम्मेदारी दो तो आप अपने कितना फूड देना है वो क्वांटिटी ज़रूर अपने पड़ोसी या फिर फ्रेंड को बता के जाओ, क्योंकि क्या होता है जब भी आप ये ज़िम्मेदारी किसी को देते हो तो वो ओवर फीड आपके फिशेस को कर देता है। अब इसलिए होता क्या है कि मछलियाँ को जितना खाना डालोगे वो खाती रहती हैं। तो बेसिकली जब कोई नया बंदा होता है, जब फूड डालता है तो जब मछलियाँ ज़्यादा मछलियाँ बेसिकली उसको फिनिश कर देती हैं तो फूड डालता जाता है तो उसको खाती जाती हैं, जिस केस में क्या होता है मछलियाँ ओवर फीड कर जाती हैं और उनको डाइजेशन की problem हो जाती है ये, जिसके कारण आपकी मछलियाँ मर भी सकती हैं। तो दोस्तों, आप जब भी कभी ये ज़िम्मेदारी किसी को दो तो उसको क्वांटिटी ज़रूर बताओ आप कि कितना खाना देना है। दूसरा सॉल्यूशन ये है कि मार्केट में बहुत से वेकेशंस फ़िश फूड अवेलेबल हैं। ये फ़िश फूड काम कैसे करते हैं, ये फ़िश फूड देना कैसा है, अगर आप ये जानना चाहते हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट मेंशन करो, मैं जल्दी ही इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों, ये Vacation food काम कैसे करते हैं, बेसिकली ये टैबलेट्स होती हैं और इनको क्या करना है, आपके वाटर कितना है आपके एक्वेरियम में और आपने कितनी क्वांटिटी में फ़िश डाल रखी हैं, आपकी फ़िशेस का साइज़ क्या है, उसके बिहाफ पे हमें आ, कितना आपका Vacation food डालना है अपने टैंक में, वो डिपेंड करता है। दोस्तों, तीसरा सॉल्यूशन ये है कि मार्केट में automatic fish feeder भी अवेलेबल है। Automatic fish feeder में बेसिकली हमें इंटरवल सेट करना होता है और क्वांटिटी सेट करनी होती है कि हमें कितना फूड डालना है बेसिकली। तो automatic fish feeder क्या करता है, वो उस टाइम टू इंटरवल और जो आपने टाइम सेट कर रखा होता है तो वो टाइम कंप्लीट होने पे बेसिकली क्या करता है, वो फूड रिलीज़ करता है आपके एक्वेरियम में फिशेस के लिए। तो आप भी अगर automatic fish feeder कैसे वर्क करता है ये सारी चीज़ें जानना चाहते हैं तो बेसिकली आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, मैं separate video automatic fish feeder पे जल्दी बनाऊंगा। तो दोस्तों, automatic fish feeder भी आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है इस problem की सॉल्यूशन का। दोस्तों हाँ, मेन इम्पॉर्टेंट बात है automatic fish feeder की कि भाई आप automatic fish feeder लाएं तो उसको एक हफ्ते या दस दिन पहले लेकर आएँ और उसको प्रॉपर टेस्टिंग करें कि वो प्रॉपर फंक्शनिंग कर रहा है कि नहीं, वो प्रॉपर फूड रिलीज़ कर रहा है जो आपने टाइम इंटरवल सेट कर रखा है, जितनी क्वांटिटी सेट कर रखी है उस टाइम ड्यूरेशन में उतनी क्वांटिटी में प्रॉपर वो फूड रिलीज़ कर रहा है कि नहीं। क्योंकि क्या होता है, आप अगर लो क्वालिटी का automatic fish feeder लेते हैं तो क्या होता है, प्रॉब्लम्स बहुत सी देखने को मिलती है कि या तो आपके automatic fish feeder ज़्यादा फूड रिलीज़ कर देते हैं आपके एक्वेरियम में फिशेस के लिए, या फिर क्या होता है कभी कदा फूड ही रिलीज़ नहीं कर पाते हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो जब भी आप automatic fish feeder आप अगर थर्ड ऑप्शन चूज़ करना चाहते हो तो भाई आप automatic fish feeder आपकी प्रॉपर फंक्शनिंग कर रहा है कि नहीं, इसलिए आप automatic fish feeder को पहले लाओ। ये नहीं कि आप जाना है आज आपको और आज लेके आए या फिर एक दिन दो दिन पहले ले आए और आपने प्रॉपर अपने automatic fish feeder को टेस्ट नहीं किया है और वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर रहा है, भाई उसने प्रॉपर फूड रिलीज़ नहीं किया या फिर ज़्यादा रिलीज़ कर दिया फूड, तो उस केस में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकती है। तो प्लीज़ जब भी आप automatic fish feeder तीसरा ऑप्शन चूज़ करते हैं तो प्लीज़ आप प्रॉपर चेक करें, आप प्रॉपर टेस्ट कर लें कि automatic fish feeder आपका वर्क कर रहा है सही से कि नहीं। दोस्तों अगर मेरी द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ अपने दोस्तों को भी शेयर करें। Thank you so much for watching my video.